नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 31 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि त्रयोदशी है और आज का वार है सोमवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र शाम छह बज के अट्ठावन मिनट तक है, फिर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आ जाएगा। योग विषकुंभ है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है। तो कोई अच्छा कार्य करने वाले थे, रिश्ते की बात चलने वाली थी या कोई बिजनेस डील, तो आज के दिन टाल दीजिएगा। करण गर है शाम पांच बज के तैंतालीस मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के इकतालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के तेरह मिनट का है। आज का राहु काल दर्शकों सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि ये राहु काल सुबह साढ़े सात बजे से शुरू होता है, जल्दी आता है, तो इसमें भगवती का नाम स्मरण कीजिए, यानी दुर्गा दुर्गा इस प्रकार से भगवती का जप कीजिए, तो यही राहु काल आपके लिए योग कारक हो जाता है। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बज के चौवन मिनट के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है दोपहर बारह बज के चौवन मिनट पर, एक बज के अड़तालीस मिनट पर, फिर दोपहर बाद तीन बज के छत्तीस मिनट और चार बज के तीस मिनट पे। आज का दिशा शूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही करेंगे कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, दर्पण में अपना मुख देखिए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये प्रक्रिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि मैं पूर्व दिशा की ओर जा रहा हूं, दिशा शूल में, तो मेरी रक्षा कीजिएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से यात्रा आपकी मंगल में होती है, सुरक्षित होती है, कार्य सिद्ध होता है। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बज के पांच मिनट से लेकर सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से शाम सात बज के दस मिनट तक। बाकी दिन की अपेक्षा ये दोनों कालखंड ज्यादा शुभ है, तो अच्छे एफर्ट्स करें, कोशिश करें, इस समय में करेंगे तो सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है, यानी चंद्रमा धनु राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को मिलेंगे आज भाग्योदय के अवसर। वृष राशि वालों को रखना है आज स्वास्थ्य का ध्यान और वाहन चलाएं तो सावधानी से चलाएं। वहीं मिथुन राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन में सुलझा सकते हैं बहुत से मनमुटाव। और कर्क राशि वालों को आज ननिहाल पक्ष से होता दिख रहा है कोई लाभ।
वहीं सिंह राशि वाले अपने बुद्धि और तर्क से आज करेंगे सबको प्रभावित और कन्या राशि वालों को चिंता और अवसाद का सामना करना है। वहीं तुला राशि वालों को मिलेगा एक जबरदस्त सपोर्ट सिस्टम, मित्र मंडली बनेगी सहायक। और वृश्चिक राशि वालों को आज कुटुंब से होगा बड़ा लाभ। धनु राशि वाले आत्मविश्वास से रहेंगे लबरेज और मकर राशि वालों के नुकसान का दिन है तो सोच समझ के इन्वेस्ट करें, पैसा किसी को ना दें। कुंभ राशि वालों को होगा बहुत ही बड़ा आर्थिक लाभ और मीन राशि वालों को कार्यालय में मिलेगा सीनियर्स का सपोर्ट। तो दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो हमारी आपकी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर निकालेंगे और जीवन में सफल बना देंगे। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हमारे जीवन में हमें विद्या ही महत्वपूर्ण बना सकती है। हमारी विद्या यानी एजुकेशन स्किल्स, विद्या ही सबसे श्रेष्ठ अलंकार है, भूषण है और विद्याधर के जो गुण हैं वो स्वतः ही विद्या अभ्यास से निखर जाते हैं। हमारे पूर्व राष्ट्रपति श्री अब्दुल कलाम जी के व्यक्तित्व में जो सबसे आकर्षक था वो उनके विद्या अभ्यास से आया हुआ ज्ञान और उस ज्ञान से आई हुई विनम्रता थी। और इस पर शास्त्र ये कहता है कि रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवा, विद्याहीना न शोभन्ते निर्गंधा किंशुका इव। इसका अर्थ यह है कि रूप और यौवन से संपन्न तथा कुलीन परिवार में जन्म लेने पर भी विद्याहीन पुरुष पलाश के फूल के समान है, जो सुंदर तो है लेकिन सुगंध से रहित, यानी उसके अंदर सुगंध बिल्कुल भी नहीं होती है। इसलिए विद्या अर्जन करें, गुणी बने, ताकि आपका जो यश है वो संसार में फैले और लोक में सफलता और परलोक में उच्च गति आपको प्राप्त हो। तो ये था आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का सरल समाधान कर देंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आप सब लोग कुछ छोटे छोटे से काम आज अवश्य करें। जैसे कि आज तुलसी दलों से एक माला बनाइए, यानी तुलसी के पत्र लें, उनसे एक माला बनाएं, भगवान श्री कृष्ण को अर्पित करें और एक पाठ गोपाल सहस्त्र नाम का करें। फिर किसी अनाथालय में छोटे-छोटे बच्चों में दूध और दूध से बनी हुई मिठाई अवश्य वितरित करें। इसके साथ-साथ शाम के वक्त आज आप भगवान शिव जी के मंदिर में जाएं और एक सवा घंटे प्रज्वलित रहे ऐसा दीपक वहां पर आपको प्रज्वलित करना है और 27 पाठ शिव तांडव स्तोत्र के अवश्य करें। ये आप करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष सुख शांति से, आनंद से, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों जिनके भाग्य सुप्त अवस्था में हैं या जो लोग लगातार प्रयास करके भी अपने अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके दो ही अर्थ हुआ करते हैं कि या तो जन्म पत्रिका में भाग्य का जो भाव है, नाइन्थ हाउस होता है, वो दूषित है या निर्बल है, या फिर किसी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी यानी नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव आपके चारों ओर व्याप्त है। तो इसके लिए अपनी जन्म पत्रिका का विश्लेषण करवा के भाग्य भाव को प्रबल करें और ऐसी स्थिति में आज से आप एक सटीक साधना भी आरंभ कर सकते हैं, जिससे कुछ ही दिनों में समस्या से आप निजात पा लेंगे और अपने दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल लेंगे। इसके लिए करना सिर्फ यह है कि आज दस बज के ग्यारह मिनट से लेकर ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच में भगवान शिव जी के मंदिर जाएं, माता पार्वती को श्रृंगार सामग्री, पांच फल, लाल पुष्पों की माला और शहद अर्पित करें और भगवान शिव जी पर चंदन का इत्र और कच्चा दूध अर्पित करें। फिर अपने भाग्योदय के लिए प्रार्थना करें, संकल्प लें कि मैं इस विशिष्ट मंत्र की तीन माला का जाप नित्य करूंगा, आप मेरे भाग्य के अवरोधों का नाश करें और मुझे सफलता का अमोघ आशीर्वाद दें। इसके बाद में तीन माला का जाप आज से इस विशेष मंत्र का आप शुरू कर दें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, सटीक, अचूक और विशिष्ट मंत्र है। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो महाशाबरी दुर्भाग्य नाशिनी मम कार्य सिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं, ओम नमो महाशाबरी दुर्भाग्य नाशिनी मम कार्य सिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। दर्शकों, एक महीने बाद इस मंत्र का प्रभाव आपको स्पष्ट रूप से दिखने लगेगा और अगर आपने चार छह महीने इसको कर लिया तो चार छह महीने बीतते बीतते तो आप अपने दुर्भाग्य को बहुत पीछे छोड़ चुके होंगे और सफलता आपके चरण चूम रही होगी। ऐसे ही जिन लोगों को बहुत ज्यादा आर्थिक समस्या पीड़ित कर रही हो या कहीं धन अटका हुआ हो, दिया हुआ पैसा वापस नहीं मिल रहा हो और आपने जो ले रखा है वो आपसे चूक नहीं रहा हो, तो आज आप लक्ष्मी विनायक जी की शरण लीजिए। इस छोटे से उपाय को शाम के वक्त गोधूली वेला में कीजिए। करना सिर्फ यह है कि अशोक के वृक्ष की लकड़ी को प्रज्वलित करें और हवन कुंड में खीर की 108 आहुति इस मंत्र के साथ दे दें। मंत्र ध्यान से समझिएगा, बहुत विशिष्ट मंत्र है। ओम श्रीम गंग सौम्याय गणपते वर वरद सर्वजनम में वशमानय स्वाहा। ओम श्रीम गंग सौम्याय गणपते वर वरद सर्वजनम में वशमानय स्वाहा। अच्छा ये होगा कि इस हवन से पहले 11 माला का जाप आप इस मंत्र का कर लें और फिर देखिए इसका चमत्कार। सामान्य सा दिखने वाला ये उपाय आपको 2 से 3 दिन में अपना पूरा प्रभाव दिखा देगा, इसमें कोई संदेह नहीं है, आप समस्याओं से बाहर आ जाएंगे। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशेष उपाय जो आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं, समस्याओं से बाहर ला रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक रितु जी की। 11 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे का इनका जन्म है, आठ बज के सात मिनट रात्रि, और भीलवाड़ा में इनका जन्म हुआ है। प्रश्न किया है, नौकरी लगने के योग कब तक है, किस क्षेत्र में लगेगी?
देखिए ऋतु जी, आपका कर्क लग्न है, मेष राशि है, दशमेश यानी कर्म भाव का, करियर के भाव का जो मालिक है मंगल, वो सिंह राशि में है और गुरु शुक्र की सीधी दृष्टि आपके आय भाव पे है। अब ये सारी जो ग्रह स्थिति दर्शा रही है कि आप गणित, इकोनॉमिक्स या फाइनेंस से संबंधित शिक्षिका बनेगी, टीचर बनेगी, या फिर अगर आप इसमें इंटरेस्टेड नहीं है तो बैंकिंग, इंश्योरेंस और फाइनेंस में आपकी नौकरी लगेगी। उत्तम फल प्राप्ति के लिए आप चंद्र केतु का जो ग्रहण दोष आपकी जन्म पत्रिका में उसकी शांति करवा लीजिए, चंद्र मंगल के साथ साथ गुना जाप करवा लीजिए और एक मोती, बढ़िया सा मोती अपने गले में पहन लीजिए। आपकी नौकरी का योग अभी से लेकर और नवंबर सन 2024 के बीच है, तो इस दौरान आपकी नौकरी लग जाएगी। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है सरोज यादव जी की अलवर से। 16 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे का इनका जन्म है, दोपहर दो बज के सात मिनट का अलवर में। और प्रश्न है, स्वास्थ्य समस्याएं हैं, इलाज बताइए। सरोज जी, आपकी मिथुन लग्न और कुंभ राशि की जन्म पत्रिका है। लग्नेश अष्टम यानी रोग मृत्यु के भाव में है, शनि राहु के प्रेत दोष के साथ पाप पीड़ित अवस्था में। तो ऐसे में आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता एकदम कमजोर है। शनि राहु की युति से आपको न्यूरो संबंधित समस्याएं हो चुकी है। आप बुध ग्रह के सात गुना जाप करवा लीजिए और एक पन्ना गले में पहन लीजिए और साथ ही साथ राहु केतु शांति करवा लीजिए और लघु मृत्युंजय का अनुष्ठान करवा लीजिए। आप स्वयं चार माला या अधिक माला जाप करना शुरू कर दीजिए। ये सब करेंगी तो आपकी स्थिति में जल्दी सुधार होने लगेगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने की, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से ये प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही साथ एक निवेदन, श्रावण मास है, अधिक से अधिक संख्या में वृक्षारोपण करें और ये जो प्रकृति आपके आसपास है ये साक्षात भगवती है, तो इनकी सेवा करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूँ दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस खास सेगमेंट में, जहाँ पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं।
और अगर किसी प्रकार का कोई भी हर्डल है तो हम उसे कैसे ओवरकम कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की डिवाइन गाइडेंस लेते हैं। कौन सा होगा मूलांक आपका, कौन सी होगी आपकी रीडिंग, यदि आपको नहीं मालूम है तो आपको उदाहरण देकर समझाते हैं। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 17 यानी कि 17, तो एक और सात को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर आठ, तो आठ होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 31 जुलाई 2023 और आज की जो तारीख है 31, उसको जब हम जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर चार। तो आज की तारीख का जो मूलांक है वो है नंबर चार और मूलांक चार के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं राहु, जिनका पूरा इंपैक्ट हमारे सोचने समझने की चीजों पर पड़ता है। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए आज के कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, ट्रैवलर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो है वो यात्रा का योग है। आज के दिन आप अपने कार्य के लिए, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए यात्रा कर सकते हैं, जो कि एक बहुत ही सकारात्मक चीज है। और साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आपके प्रोफेशन में भी आप कुछ चेंज कर सकते हैं। एक सकारात्मक दिशा की ओर आप जो है वो आज बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि एक महिला, चाहे वो आपकी माताजी भी हो सकती हैं, आपकी पत्नी हो सकती हैं, आपकी बॉस हो सकती हैं, कलीग हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं, फ्रेंड आपकी हो सकती हैं, प्रेमिका हो सकती हैं, कोई भी महिला जो है उनका आज आपको फुल सपोर्ट मिलने वाला है। आपकी विचारधाराओं में, आपके कार्यों में वो महिला आपको सपोर्ट करने वाली है। कहीं ना कहीं अगर आपके कोई बड़े काम अटके हुए भी हैं तो वहां पर भी हो सकता है एक महिला एक एंजल की तरह आकर आपकी सहायता कर जाए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारे एंजल्स, एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है, ऑरिकल का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना है, हड़बड़ाना नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट आज आपको पैसे का नहीं करना है, पैसे का लेन देन में आपको आज सावधानी बरतना जरूरी है, क्योंकि आप जो भी कोई आज निर्णय लेने वाले थे या जो भी कोई कार्य आज आप अपना आगे बढ़ाने वाले थे, जो भी आपकी सोच थी, अब उसके अंदर एक परिवर्तन आने वाला है। क्योंकि आप अभी तक जिस भी व्यक्ति के बारे में, परिस्थिति के बारे में जो आप सोच रहे थे, उस व्यक्ति या परिस्थिति के बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी जो है आपको प्राप्त होने वाली है। तो सही जानकारी जब तक आपको नहीं मिलती है, जब तक आप रिसर्च पूरी नहीं कर लेते हैं, तब तक आगे आपको नहीं बढ़ना है। कुल मिला के आपको सचेत रहने के लिए कहा जा रहा है और आपको इस मामले में बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है। कहीं भी आप अगर सिग्नेचर करते हैं तो उस चीज का भी थोड़ा सा ख्याल रखें। और साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि आपके आसपास कुछ आपके विरोधी या शत्रु या ऐसे लोग जो आपके बारे में अच्छा नहीं सोचते हैं, थोड़ा सा आपको उनसे सावधान रहने की आज जरूरत है। और आपको ये कहा जा रहा है कि अगर आज के दिन आपको थोड़ा बहुत भी समय मिलता है तो आप जो है वो हनुमान जी की उपासना करें और साथ ही साथ मां बगलामुखी को आज आप अवश्य याद करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है, स्नेक का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि सबसे पहले तो पास्ट में जीना बंद कर दीजिए। आपके जो विचार हैं वो आप उसमें पास्ट में ज्यादा अटके रहते हैं कि मैं ऐसे पहला, पहले ऐसे किया करती थी, उस ऑफिस में ऐसा हुआ करता था, तो वो था जो हो गया ना, उस पर आपको आज फोकस नहीं करना है। क्योंकि आपका माइंड आज बार-बार जो है ऐसा होने वाला है कि आप थोड़ा इमोशनल आज आप फील कर सकते हैं, लेकिन आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं, बिल्कुल भी आपको पास्ट में आज नहीं अटकना है, बल्कि अपने आज पर फोकस करना है। जो भी आप काम करते हैं, जिस भी आप प्रोफेशन में हैं, कोशिश कीजिए कि अपने आज को बेहतर बना सकें। आज के दिन अपनी एनर्जीज पूरी दीजिए एक अच्छे काम में, किसी प्रकार के डेवलपमेंट में, सो that कि आने वाले टाइम में वो आपको वो दे सके जिसकी आपकी चाहत है, जो आप करना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं आज आपको अपनी पुरानी चीजों को, जो आपका ओल्ड पैटर्न है, आपका ओल्ड बिहेवियर है, आज आपको उससे मुक्त होना पड़ेगा। थोड़ी सी अपने दृष्टिकोण में आपको आज एक सकारात्मक बदलाव लाने की बहुत जरूरत है अगर आप ग्रोथ चाहते हैं तो। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए। आज की तारीख का जो जोड़ है वो भी है चार और मूलांक चार की हम बात कर रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है। वाह, गार्डियन एंजल का कार्ड है। काफी समय से मूलांक चार के लोग जो है काफी ज्यादा परेशान चल रहे थे, लेकिन अब जो समय आ गया है, अब आपके ऊपर परमात्मा की कृपा है, आपके एंजल्स की कृपा है, आपके गार्डियंस की कृपा है। आप बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। पास्ट में जो हुआ वो एक कहीं ना कहीं आपको लेसन देने के लिए था, आपकी आगे की ग्रोथ के लिए था, क्योंकि कोई ना कोई चैलेंज हमारी जिंदगी में आता है ना, हमें ग्रोथ देने आता है, कुछ हमें नया सिखाने आता है। तो आज आपको क्या कहा जा रहा है, आपको कहा जा रहा है कि आप अकेले नहीं हैं, आपके गार्डियन एंजल्स आपके साथ हैं। तो किसी भी तरह की जो भय और डर की जो ऊर्जा है उसको आप बिल्कुल निकाल फेंकिए। पूरा ब्रह्मांड आपकी सहायता कर रहा है। जो भी अपॉर्चुनिटी आज आपके समक्ष आती है आगे बढ़ने की, उसे आपको जरूर ग्रैब करनी है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए।
और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, व्हाइट विच का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको सकारात्मक रहना है, अपनी विचारधाराओं को आपको बिल्कुल पॉजिटिव रखना है, अपनी विल पावर को डगमगाने नहीं देना, क्योंकि आपकी विल पावर ना आज आपको जरूर सक्सेस दिलाएगी। आज आपके आसपास की परिस्थिति थोड़ा सा आपके विपरीत हो सकती है, कहीं ना कहीं लोग आपकी आलोचना कर सकते हैं, ऐसी कोई बात कर सकते हैं जिससे आपको थोड़ा हर्ट हो, इमोशनली थोड़ा आप हर्ट फील कर सकते हैं, लेकिन आपके जो भीतर की रोशनी है ना, जो आपका टैलेंट है, जो एक्चुअली आपके भीतर का जो एक चंचलपना है, आपको उसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। आपका जो पैशन है काम के प्रति, आप बहुत जिद्दी होते हैं, अगर आप किसी कार्य को हाथ में लेते हैं तो उसे पूर्ण करके छोड़ते हैं, तो उसने अपनी जो आपकी ये विल पावर है ना, इसको बनाए रखना है आपको, यही आपको सक्सेस दिलाएगी। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाइज वन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आपको अगर लग रहा है कि जो भी कोई परिस्थिति आपकी है, फॉर एग्जाम्पल आप जिस जॉब में हैं अगर आपको सूट नहीं कर रहा, आपको लग रहा है कि नहीं मुझे जॉब शिफ्ट करना चाहिए, अगर आप किसी टीम में काम कर रहे हैं और आप उनसे सेटिस्फाई नहीं, आपको लग रहा है नहीं आपको टीम चेंज करना चाहिए, तो डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं, जो है जैसा है आपके लिए सबसे बेस्ट है। अपने माइंड को आज नेगेटिव चलाने की जरूरत नहीं है, अत्यधिक जो है लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिस परिस्थिति में आप इस वक्त हैं उसी में आपको ग्रो करना है, उसी में आपको ग्रो करना सीखना है, क्योंकि डिवाइनली ब्रह्मांडीय परमात्मा के स्तर से आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। और अगर आप इसके अंदर कंफर्टेबल नहीं हैं तो लर्निंग की जरूरत यहां पर आपको है। तो कहीं ना कहीं आज आपको खुद के ऊपर काम करने की जरूरत है, चीजों को एक्सेप्ट करने की जरूरत है। अगर मैं कहूं आज की आपकी सक्सेस की जो चाबी है वो है एक्सेप्टेंस, स्वीकार करना सीखिए। कहीं ना कहीं आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं चीजों को, अपने आसपास की परिस्थिति को या कहीं ना कहीं खुद की परिस्थिति को, तो आज आपकी लर्निंग है आपका एक्सेप्टेंस। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है, सन का कार्ड है, मूलांक सात के जातकों को कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो सफलता से भरा है। कहीं ना कहीं आपकी जो मेहनत, इतने दिनों से जो आपने मेहनत की है, जो आपने स्ट्रगल झेला है, अब समय आ गया है उसका फल प्राप्त करने का। तो आज का दिन है सक्सेस का। आज के दिन आप जो भी कोई कार्य करेंगे लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, आपका कार्य आपकी पहचान बनेगा। कुल मिला के अगर आप एक हाउसवाइफ हैं या फिर आप एक प्रोफेशनल हैं, आपको दोनों ही क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, आपको मान सम्मान भी मिल सकता है और अगर कहीं अटका हुआ धन है तो वो भी आज आपको मिल सकता है। तो आज के दिन को चेरिश कीजिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 31 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, देखिए दो कार्ड एक साथ आए हैं, air guardian and star ancestor. आपको कहा जा रहा है मूलांक आठ के जातकों को कि कहीं ना कहीं आपको अपने थॉट प्रोसेस में थोड़ा सा परिवर्तन लाने की जरूरत है, क्योंकि एयर गार्डियन का कार्ड आया है तो ऑटोमेटिकली क्लियर आपसे कहा जा रहा है कि अपनी विचारधाराओं में परिवर्तन लेकर आए। आप बहुत ज्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं, आप बहुत ज्यादा जो है नेगेटिव ब्लॉक्ड एनर्जी में हैं, तो कहीं ना कहीं आपको अपने आप को वहां से बाहर निकालने की जरूरत है। अगर आप किसी भी तरीके से आ, कोई कार्य अगर आपका आपके मन मुताबिक नहीं हो पाया है तो उसके लिए आपको फ्रस्ट्रेट होने की जरूरत नहीं है। कहीं ना कहीं अपनी सोच में आपको थोड़ा परिवर्तन लाने की आवश्यकता है। अगर आप सकारात्मक सोच रखते हैं, किसी के भले के लिए सोच रहे हैं, आप जो भी कोई कार्य कर रहे हैं उसमें जन कल्याण का भाव छुपा हुआ है, तो नो डाउट आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी, क्योंकि आपके स्टार एंसेस्टर्स आपके साथ हैं। कहीं ना कहीं आपके जो गार्डियन एंजल्स हैं वो आपको बहुत ज्यादा गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चूंकि आप बहुत अपने माइंड में ब्लॉकेजेस लेकर आ चुके हैं, बहुत नेगेटिव थॉट प्रोसेस में जा चुके हैं, तो आप उस मैसेज को समझ नहीं पा रहे हैं। तो आज आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा समय खुद के लिए निकालना है, थोड़ा ध्यान करना शुरू करना है, सो that कि आपको राइट गाइडेंस मिल सके। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 31 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक नौ के लिए हमको कहा जा रहा है शील्ड मेडन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अपनी जो प्लानिंग है, जो भी आप काम करने जा रहे हैं, उसको सबसे कहने की जरूरत नहीं है। कहीं ना कहीं पिछले कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है कि आप प्लान करते हो, आप बताते हो और वो चीजें आपकी अटक जाती हैं, तो कहीं ना कहीं हंसी के पात्र आपको आज नहीं बनना है। उसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको लोगों को ना कहने की आदत डालनी है, अपना इस्तेमाल नहीं कराना है। और दूसरी चीज, आपको अपनी जो भी प्लानिंग आप कर रहे हैं, जो भी आप कुछ काम कर रहे हैं, उसमें आपको दूसरे लोगों को तब तक इन्वॉल्व करने की जरूरत नहीं है जब तक कि आवश्यकता ना हो। तो किसी को भी अपनी प्लानिंग्स ना बताएं जब तक कि खुद उसके ऊपर पूरी तरह से आप एक्शन लेकर आगे नहीं बढ़ जाते हैं। जब स्वतः ही आपका कार्य पूर्ण हो जाएगा तो जन जन में वो चीजें पता चली जाएंगी लोगों को, तो खुद से अभी मत बताइए जब तक कि उस कार्य को आप पूर्ण ना कर लें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
Tirumala coconut oil.